तो मेरे पास यहाँ जो है Satish Dhawan की रिस्पॉन्स शीट है, जो आपसे एग्जाम में पूछे गए थे, उनका जो ऑफिशियली आंसर की यानी रिस्पॉन्स शीट है। और मैं इसका जो है आप लोगों को ये बताने वाला हूँ, डिस्कशन देने वाला हूँ कि आप लोग जो आप लोगों को कौन से प्रश्न पे जो ऑब्जेक्शन करने हैं और कौन से पे नहीं करने हैं, ठीक है। और बाकी आ, मैं जो है ज़्यादा वीडियो डिटेल में सॉल्व करके नहीं बताने वाला हूँ, सिर्फ ये आप लोगों को आंसर बताने वाला हूँ किसका आंसर सही और गलत लिया गया है, ठीक है। तो ये फिटर का है, बाकी टर्नर मशीनिस्ट वगैरह का भी मिलता है तो उसका भी डिस्कशन दे दिया जाएगा। तो ये पहला नंबर क्वेश्चन है कि रस्सी को मोड़ना क्या कहलाता है, तो इसका जो आंसर लिया गया है बाइट लिया गया है, जो कि बिल्कुल सही है। दूसरा है स्विच ब्लॉक किसका बना होता है, तो स्विच ब्लॉक जो बना होता है ये जो है रॉट आयरन और या फिर जो है ढलवा लोहे का बना होता है, तो बी जो इसका आंसर लिया है ये बिल्कुल राइट है। अगला प्रश्न है the coupling used soft start load avoid shock during power transmission, यानी पावर ट्रांसमिशन के दौरान जो है आ, कौन सा ऐसा कपलिंग है जो सॉफ्ट स्टार्ट देता है, तो आपका जो है इसका हो जाएगा फ्लूट कपलिंग, ये भी इसका आंसर सही लिया गया है। उसके बाद यहाँ जो है इसका मान निकालना था, तो इसका मान जो है zero point zero point two हो जाएगा, ये राइट है। उसके बाद है एक के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर को जब एसआई में बदलते तो कितना हो जाएगा, तो ये जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा zero point zero nine eight पर वन एम पी ए यानी मेगा पास्कल में आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो है इसका भी आंसर ये सही लिया गया है। अगला है नॉटिकल मील, इसमें दूरी मापने की इकाई किसके द्वारा है, ये नौ संचालक द्वारा नॉटिकल मील जो है नॉटिकल मील में जो है दूरी मापी जाती है। अगला है गतिमान वस्तुओं को हमेशा बल पड़ता है तो किस दिशा में होता है, तो गति के बिल्कुल विपरीत दिशा में लगता है, ठीक है, ये भी सही है। अगला है the property of metal by virtue of which the metal can withstand shock load is a called, यानी ऐसा मेटल का कौन सा प्रॉपर्टी है जो शॉक शॉक जो है शॉक लोड इम्पैक्ट को इम्पैक्ट को सह सकता है विटस्टैंड, तो ये इसका आपको आपका हो जाएगा टफनेस हो जाएगा, है ना, तो ये सही है। उसके बाद है the purpose the purpose of a super finishing the internal surface of cylindrical bore, यानी सिलेंड्रिकल बोर को जो है फिनिश करने के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है, तो होनिंग जो है इसका भी राइट आंसर लिया गया है। वंदे मातरम सबसे पहले किस वर्ष गाया गया था, तो ये अठारह सौ छियानवे हो जाएगा। अगला है सामान्य मशीन शॉप में प्रयोग की जाने वाली एंगल प्लेट का ग्रेड क्या होता है, जो मशीन शॉप में करते हैं तो ग्रेड टू का करते हैं और जो है टूल रूम में वन का करते हैं, ठीक है। अगला है रानी के पास एक रुपये दो रुपये के सिक्के, उसके पास कुल जो है साठ सिक्के हैं तथा कुल राशि जो है एक सौ है, तो एक रुपया दो रुपये के कितने सिक्के हैं, तो मैंने इसे जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है उसमें डिटेल्स से समझाया, तो इसका आंसर जो है बी जो है राइट लिया गया है। अगला है भारत में निर्मित प्रथम उपग्रह का नाम बताइए, तो ये आपका जो प्रथम उपग्रह हो जाएगा ये आर्यभट्ट हो जाएगा। अगला है the SI unit of a heat, heat का एसआई यूनिट क्या होता है, तो जूल होता है।
रबर जो है माइल्ड स्टील की तुलना में क्या होता है, तो ये जो है कम प्रत्यास्थ होता है, यानी कम इलास्टिसिटी इसमें होती है। अगला है which abrasive used for soft ferrous and non ferrous metal for lapping, यानी नॉन फेरस और फेरस मेटल की लेपिंग के लिए जो है सॉफ्ट फेरस ना, अच्छा अच्छा सॉफ्ट जो है नॉन सॉफ्ट और नॉन फेरस मेटल की लेपिंग के लिए जो है एल्युमिनियम ऑक्साइड ये सही दिया गया। अगला है in flat belt drive transmission the purpose of crowning of pulley, यानी जो फ्लैट बेल्ट में जो क्राउनिंग दिया जाता है तो क्यों दिया जाता है, the self centering of the belt pulley and the held in place, ठीक है, यानी बेल्ट जो है सही केंद्र सही दिशा में रहे इसके लिए जो है क्राउनिंग दिया जाता है, तो डी जो है इसका राइट आंसर लिया गया है। अगला है which hammer generally used for forging operation, forging operation में कौन सा स्लेज हैमर का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद if a cube has mean side length of a दस सेंटीमीटर then जो है इसका सरफेस एरिया पूछा है तो सरफेस एरिया सिक्स ए स्क्वायर हो जाएगा, तो आपका ये छः सौ स्क्वायर सेंटीमीटर राइट आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है, जब एक छिद्र की आकार इतना दिया है, शाफ्ट का आकार इतना दिया है, तो यहाँ जो है अधिकतम छूट यानी टॉलरेंस पूछा है ना, अच्छा अधिकतम क्लियरेंस पूछा गया है, तो यहाँ अब अधिकतम क्लियरेंस बराबर क्या होता है, होल का अपर लिमिट और शाफ्ट का जो है लोअर लिमिट का जो है अंतर को अधिकतम क्लियरेंस कहा जाता है ना। तो इसका आंसर जो है जीरो पॉइंट कुछ थ्री फाइव के आसपास आ रहा है, है ना। तो हो सकता है कि ये प्रश्न रिमूव कर दे और बाकी आप लोग बताएं कि इसका आंसर जो है कमेंट्स में क्या होने वाला है। चलिए अगला देखते हैं, धातु का वह गुण जो दंतुरन और खरोंच का विरोध प्रदान करता है क्या कहलाता है, तो जो खरोंच का जो प्रतिरोध करता हुआ जो है हार्डनेस प्रॉपर्टी हो जाती है, कठोरता। अगला इस प्रकार से दिया गया है और उसका जो है टॉलरेंस पूछा गया है, तो उसका जो आपका टॉलरेंस निकल के आया, तो यहाँ होल में टॉलरेंस दिया गया है जीरो पॉइंट जीरो फाइव दिया गया है एम एम में, तो ये टॉलरेंस दिया गया है, ठीक है। प्लस में भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव दिया गया है और माइनस में भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव जो है दिया गया है। तो आप टॉलरेंस जो है क्या होता है, टॉलरेंस होता है चाहे होल रहे या शाफ्ट, होल का upper limit minus lower limit होता है, या फिर शाफ्ट है, शाफ्ट का upper limit minus lower limit. तो यहाँ देखिए अपर लिमिट भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव है और आ, जो है कि आपका लोअर लिमिट भी जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, तो ये प्लस माइनस है तो प्लस हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो ये कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट आपका टेन हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो ये जो है इसका आंसर रॉन्ग लिया गया है, आप zero point zero zero point one zero होगा, ठीक है, ये डी होगा। तो और यहाँ जो है इसका आंसर बी को टिक किया गया, तो आप जो है इस प्रश्न में ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, इसका जो आप लोगों को नंबर मिलने वाला है, ठीक है।
चलिए अगला है bell punch is used for, यानी जो है बेल पंच किस लिए यूज किया जाता है, तो marking of the centre rod, यानी सेंटर रॉड की जो है सेंटर रॉड रॉड का जो है सेंटर निकालने के लिए गोल जॉब का, उसके लिए जो है बेल पंच का प्रयोग किया जाता है। अगला है which machine jig are use, यानी मशीन जिग जो यूज किया जाता है किसके लिए, तो ड्रिलिंग मशीन के लिए किया जाता है, ड्रिलिंग रिमिंग टैपिंग के लिए जो पॉइंट टू पॉइंट ऑपरेशन जो कंट्रोल होते हैं उनके द्वारा किया जाता है। इस प्रकार से जो है गुणनफल पूछा गया था कि इसका जो है गुणनफल क्या होगा, तो इसके द्वारा सी आंसर लिया गया जो कि सही है। उसके बाद इन्हें इंजीनियरिंग स्केल डायमेंशन एम फाइव का इंडिकेट स्केल के बारे में पूछा गया तो, तो वो एक अनुपात दो सौ जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये सही लिया गया है। इस प्रकार से दिया गया था और यहाँ परास का रेंज पूछा गया था, तो इसमें क्या करना था, जो बड़ी संख्या उसमें छोटी संख्या को माइनस कर देना था, तो इसका आंसर जो है छब्बीस आ जाता है ना। चलिए अगला है सामान्य ट्विस्ट ड्रिल के लिए कितने लिप क्लियरेंस रखा जाता है, तो ट्विस्ट ड्रिल के लिए तो इसका आंसर भी जो है डी लिया गया, इसके द्वारा रॉन्ग लिया गया है, इसका जो है आठ से बारह डिग्री होगा जो कि ये राइट है। आप लोगों को भी इस पे जो है ऑब्जेक्शन करना है आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ यहाँ जो है आप लोगों को नंबर मिलने वाला है। अगला है गैल्वनीकरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है, ठीक है। तो ये जो है आपका जिंक लेपन हो जाएगा, है ना, गैल्वेनाइजिंग जिसे कहते हैं, तो ये जो है राइट हो जाएगा। आ, उसके बाद फिर अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला है while grinding the drill the suitable angle at the which drill can be with reference to grinding wheel, ठीक है। तो यहाँ पूछा गया है कि आ, जब ड्रिल को ग्राइंडिंग करते हैं तो उसको कितने डिग्री के एंगल पे सेट करते हैं, तो ये उनसठ आप ये ध्यान रखेंगे इकतीस डिग्री, ठीक है, या फिर उनसठ डिग्री, ठीक है। ये इस पे जो है इस आ, आ, मतलब जो ड्रिल को जो है ग्राइंडिंग करते समय आ, होल्ड करते हैं इतने डिग्री के एंगल पे, ठीक है। तो ये जो है राइट आंसर लिया गया है, इसमें आप लोगों को ऑब्जेक्शन नहीं करना है। अगला है the file used for removing large quantity of metal from the soft material like white metal bronze brass. तो यहाँ पूछा गया कि जो है सॉफ्ट मेटल से लार्ज क्वांटिटी में मेटल को रिमूव करना है, तो इसके लिए किस किसका प्रयोग करेंगे, डेड not file का प्रयोग करेंगे, जो कि सी राइट आंसर लिया गया है। अगला है मीथेन का रासायनिक सूत्र पूछा गया था, तो मीथेन का रासायनिक सूत्र जो होता है सी एच फोर होता है, ये सही है। अगला है which of the following abrasive material will with use the clean the steel before brazing, यानी कि uh, जो है uh, स्टील की ब्रेजिंग करते समय उससे जो क्लीन किया जाता है तो किसके द्वारा, एमरी क्लॉथ के द्वारा किया जाता है, तो बी जो है राइट आंसर हो जाएगा। सेंटर पंच का एंगल पूछा था तो 90 डिग्री इसका राइट आंसर लिया गया है। उसके बाद था the liquid temperature of the filler metal used in brazing, यानी ब्रेजिंग में जो फिलर मेटल का लिक्विड टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, 427 डिग्री से एबव होता है, तो ये जो है राइट आंसर इसके द्वारा लिया गया है। और उसके बाद अगला प्रश्न था फॉर प्लेन टर्निंग साठ डिग्री सॉरी साठ एम एम डायमीटर था, एच एस टूल था और जो है कटिंग स्पीड दिया था, तो आरपीएम निकालना था, तो एक सौ उनसठ जो है इसका राइट आंसर दिया गया है। मैंने ये सब मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन में बताया है, ठीक है। आ, इसका कॉस का वैल्यू दिया था, कॉट का निकालना था, तो ये जो आपका टू बटे रूट फाइव जो है राइट हो जाएगा। अगला है एक छिद्र की सहिष्णुता के बीच का अंतर क्या होता है, यानी कि टॉलरेंस के बारे में पूछा था, तो अधिकतम छिद्र आकार और न्यूनतम शाफ्ट आकार के बीच को जो है क्या कहते हैं, टॉलरेंस कहते हैं। ये डी जो है इसका भी राइट आंसर लिया गया है। यहाँ देखिए मिस्टेक हुआ है, यानी होल का टॉलरेंस पूछा है, किसका पूछा है, होल का टॉलरेंस। तो टॉलरेंस क्या होता है, चाहे होल रहे या शाफ्ट रहे, इसका जो अपर लिमिट होता है, अपर लिमिट और लोअर लिमिट के अंतर को जो है टॉलरेंस कहा जाता है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा बी, अधिकतम छिद्र का आकार तथा न्यूनतम छिद्र का आकार के बीच का जो अंतर है, ठीक है, अधिकतम छिद्र और न्यूनतम छिद्र, यानी छिद्र का जो अपर लिमिट है और होल का जो अपर लिमिट है और लोअर लिमिट है, उसके अंतर को टॉलरेंस कहा जाता है। तो इसका भी जो है आप लोगों को ऑब्जेक्शन करना है, इसका नंबर मिलने वाला है, ठीक है। अभी तक जो है टोटल तीन क्वेश्चन जो है इसके द्वारा गलत लिए गए हैं। अगला है एल्युमिनियम सल्फेट का जो सूत्र होता है वो क्या होता है, तो एल्युमिनियम सल्फेट का जो सूत्र होता है A L two S O four into three होता है, तो ये जो है आपका राइट है, ठीक है, इसमें ऑब्जेक्शन नहीं करना है। अगला है levelling bolt are used for, levelling bolt का यूज क्यों किया जाता है, तो मशीन की हाइट को एडजस्ट करने के लिए जो है लेवलिंग बोल्ट का यूज किया जाता है। अगला which of the following is a an antonym of a absence, absence का पूछा था तो एब्सेंस का पेरेंट्स हो जाएगा, तो ये आ, सही लिया गया है इसके द्वारा, ठीक है। अगला है द थिकनेस ऑफ ए चौदह स्टैंडर्ड वायर गेज, यानी इसका जो थिकनेस होता है चौदह स्टैंडर्ड वायर गेज का कितना होता है, तो दो होता है, जो कि ये सही लिया गया है। अगला है the relation between the mating parts of a assembly is called, यानी uh, जो है असेंबली में दो मिलने वाले भागों के बीच में जो संबंध बनता है उसे क्या कहते हैं, उसे फिट कहा जाता है, यह जो है सही है। उस त्रिभुज का नाम बताइए जिसकी भुजाओं की लंबाई एक समान होती है, तो वो कौन सा हो जाता है, समबाहु त्रिभुज हो जाता है। अगला है पारे का वशिष्ठ घनत्व पूछा गया था, तो पारे का वशिष्ठ घनत्व कितना होता है, तेरह पॉइंट सिक्स होता है। उसके बाद विद्युत रासायनिक मिश्रण में वर्कपीस के टुकड़े क्या होते हैं, तो ये चलके तरल में घुल जाते हैं ना, तो ये जो है ये सही है इसका। अगला है grade of tolerance generally obtained by lapping, यानी लेपिंग के द्वारा किस ग्रेड का टॉलरेंस प्राप्त करते हैं, तो I T four जो है ये राइट हो जाएगा। उसके बाद अगला है a cube of a side Size content material of the mass पचास gram, what is the density of a material inside of a cube. ठीक है, तो ये ये भी आ, मैंने मेमोरी बेस में बताया था, तो इसका आंसर जो सी लिया गया है ये जो है बिल्कुल सही होगा। अगला है the degree of a clearance of a measure value to the true value is known as. ठीक है, तो इसका आंसर राइट हो जाएगा एक्यूरेसी। ठीक, ये भी सही है। अगला इस प्रकार से रीजनिंग दिया गया था, तो इसका आंसर पूछा था क्या होगा, तो 120 डिग्री यानी प्राइम नंबर को जो है एक बार स्क्वायर करके जोड़ रहा था और एक बार स्क्वायर करके घटा दिया जा रहा था, तो ये जो है 120 सही हो जाएगा। अगला है एक ट्रेन जो है 40 किलोमीटर और 60 किलोमीटर घंटा गति ट्रेन औसत गति पूछा गया था, तो मैंने इससे अच्छे से निकाल के बताया है आपको मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन में, जो कि 48 सेंटीमीटर होगा। अगला है उस भारतीय उड़ान का नाम बताए जिसके द्वारा भारत अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजेगा, तो ये आपका Gaganyan हो जाएगा, है ना, ये सही है। अगला है एक अश्व शक्ति बराबर कितना होता है, 746 वाट होता है, ये भी इसका भी आंसर सही लिया गया है। The process of a increasing carbon percentage of the surface low carbon steel, low carbon steel में जो है कार्बन इंक्रीज की जाती है, इस प्रक्रिया क्या कहते हैं, तो कार्बोजिंग कार्बोजिंग कहा जाता है, ये भी जो है राइट लिया गया है। Which comparator used of mass production, यानी मास प्रोडक्शन में कौन सा जो है कंपरेटर का यूज किया जाता है। तो दोस्तों ये जो भी जो है इसके द्वारा आंसर गलत लिया गया है, इसका जो है न्यूमेटिक होगा, ठीक है, बी आंसर होगा। और ये जो इन्होंने सी को माना है तो आप लोग इस पे ऑब्जेक्शन करेंगे, ठीक है, ये जो है इसका जो है नंबर मिलने वाला। अभी तक जो है टोटल कुल चार रॉन्ग प्रश्न जो है मिले हैं। उसके बाद जो है अगला है निम्न में से एक कथन शाफ्ट आधार सहिष्णुता प्रणाली से संबंधित है, तो कौन सा संबंधित है, तो शाफ्ट का जो है ऊपरी विचलन शाफ्ट बेसिक सिस्टम में शून्य होता है, ठीक है, ये राइट है। अगला है the isosceles right angle triangle बत्तीस centimetre square the length of a hypotenuse के बारे में पूछा है, तो ये जो इसका राइट आंसर हो जाएगा रूट अंडर एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा, ये सही लिया गया, ठीक है, इसे जो है सॉल्व करके देखना होगा। अगला है एक बस 0.5 मीटर पर सेंटीमीटर स्क्वायर त्वरण के साथ चलती है, यदि 100 मीटर चल चुकी है तो इसकी जो है गति क्या होगी, तो इसकी गति जो है अच्छा किलोमीटर पर आवर में पूछा था, तो ये जो है 36 किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। ऐसे जो है 10 निकलता है, 10 को अगर किलोमीटर पर आवर में चेंज करेंगे तो जो है 36 निकल के आ जाएगा, ठीक है, ये जो है सही है। अगला है इन द होनिंग प्रोसेस, तो होनिंग प्रोसेस क्या है, तो इन्होंने ये कैसे लिया कि material will be remove to correct size, ठीक है, करेक्ट साइज में रिमूव करता है, आ, लेकिन ये finishing of the material surface is done by abrasive rubbing, यानी एब्रेसिव स्टिक के द्वारा भी फिनिशिंग किया जा सक-, जा सकता है ना। तो ये, ये प्रश्न जो है हल्का सा इसमें कुछ डाउट लग रहा है ना, तो इसमें पता नहीं, हो सकता है कि ये प्रश्न रिमूव करे या इसका आंसर सी को करे, ठीक है, तो इसकी संभावना है, बट ये अपने हिसाब से आप लोग देख लेंगे। आप लोग कमेंट्स करके बताइए कि जो है इसका आंसर क्या रहने वाला है आप लोगों के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगला है फोर्जिंग की दुकानों में निम्नलिखित में से कौन सी वाइस का प्रयोग किया जाता है? तो फोर्जिंग शॉप में जो है लेग वाइस का प्रयोग किया जाता है, ये सही है। उसके बाद अगला है एच एस टूल का कठोरीकरण जो टेम्परेचर, हार्डनिंग टेम्परेचर होता है एच एस का, तो कितना होता है? बारह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ये सही लिया गया है। अगला है निम्नलिखित में से एनविल के किस भाग को बीक कहा जाता है, ठीक है, तो एनविल के गोल टेपर क्या हुआ छोर को जो है यानी सिरा को बीक कहा जाता है, ये राइट लिया गया है। अगला है what is the case if the lap is harder than the work piece, यानी क्या होगा कि जो है लेप जो है वर्क पीस के मटेरियल से हार्ड है तो इसका जो डिफेक्ट होगा work piece will be कर द लेप, यानी जो है लेप जो है वर्क पीस को काट देगा, ये सही है। उसके बाद फिर अगला है ही इज यूरोपियन पूछा था, तो इसका आंसर जो है ए हो जाएगा, ये राइट लिया गया है। उसके बाद है which type of a lines is a part of the dimension, ठीक है, तो ये इसका आंसर जो है एक्सटेंशन लाइन ये जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है accuracy of a machine shop steel rule, यानी मशीन शॉप स्टील रूल की जो एक्यूरेसी होती है वो कितनी होती है, zero point five M M होती है। उसके बाद डायमंड ग्राइंडिंग व्हील को डैश से सजाया, तो इसका आंसर मृदु जो है सिलिकॉन कार्बाइड अपघर्षी। अब इन प्रश्नों में मुझे डाइट डाउट लग रहा है एक सिरेमिक और जो इसमें, ठीक है, तो आप लोगों के द्वारा इसका क्या होगा आप लोग कमेंट में बताइए, है ना, तो इस पे जो है डाउट लग रहा है मुझे। <clears throat> अगला है the box nut of a bench vice made of, यानी बेंच वाइस का जो बॉक्स नट बना होता है किसका, फास्फोरस ब्रॉन्ज का बना होता है, ठीक है, तो बी हो जाएगा इसका। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा प्रत्यक्ष मापन के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है, ऐसा कौन सा है जो प्रत्यक्ष मापन के अंतर्गत नहीं आता है, तो आपका ट्राइएंगुलेशन हो जाएगा जो कि प्रत्यक्ष मापन के संपर्क में अंतर्गत नहीं आता है, तो डी जो है इसका राइट आंसर लिया गया है। अगला है एक लेथ है, उसकी जो है केंद्रीय ऊंचाई इतना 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 दिया है, तो कार्य किए जाने वाले टुकड़ों का अधिकतम व्यास क्या होगा, तो जो है इसका डी नौ सौ चालीस हो जाएगा, तो ये जो है राइट लिया गया है। आ, उसके बाद एक रिवेट संघ को फैलाने के लिए रिवेट का किस हथौड़े का प्रयोग किया जाता है, तो इसके लिए जो है बॉल पेन हैमर का प्रयोग किया जाता है।
अगला है ये अपघर्षी पहिया, इसमें ये जो है इतना ये चीज़ें दिया हुआ था और पाँच पूछा गया था क्या है, तो ये जो है क्या होता है, स्ट्रक्चर होता है, यानी कि संरचना होता है, ठीक है। अगला है एक फीट को जो है एक फीट को इस प्रकार दर्शाया गया है तो यह क्या कहलाता है ना, तो ये आपका जो है इंटरफेरेंस फिट हो जाएगा, जो कि राइट लिया गया है। अगला है अत्यधिक लघु समय अंतराल के द्वारा सटीकता से मापी जाता है, मापा जाता है, ठीक है, तो ये जो है इसका आंसर ऑटोमेटिक क्लॉक हो जाएगा, ये जो, जो कि सी सही दिया गया है। अगला है Why tenon are provide at the bottom of base plate of a milling fixture, यानी मिलिंग फिक्चर के बेस में जो टेनन प्रोवाइड करवाया जाता है, कराया जाता है, ये क्यों कराया जाता है, तो for location of a fixture, यानी फिक्चर की जो है लोकेशन के लिए ये जो है प्रोवाइड कराई जाती है, तो डी जो है इसका राइट आंसर है। अगला है the function of the central hole the tip of the cutting blow pipe, यानी जो है कटिंग ब्लो पाइप के सेंटर होल में टिप में जो सेंटर होल का होता है किस लिए, तो सप्लाई ऑक्सीजन फॉर कटिंग, यानी कटिंग के दौरान जो है ऑक्सीजन की सप्लाई के लिए। अगला है which nut prevents the bolt in the thread from damage, यानी जो है बोल्ट को डैमेज होने से बचाने के लिए किस नट का प्रयोग किया जाता है, तो डॉम नट या फिर कैप नट का प्रयोग किया जाता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जो है सर्वाधिक प्रत्यास्थ है, तो ये जो है आपका स्टील हो जाएगा, ठीक है, तो ये जो है सही है। अगला है जिस प्रकार से जो है बोला कि एक प्रेक्षागृह में कुर्सियों की संख्या इतना, प्रत्येक कुर्सियों की संख्या ज्ञात करें तो प्रेक्षागृह में क्षमता इतना है, तो डायरेक्ट इसका स्क्वायर कर देना था, तो ये जो है 200, ये सही सी जो है राइट आंसर लिया गया। अगला है समान उद्देश्य के लिए बेंच वाइज की लगभग जो हाइट होती है एक छः एक सौ छः सेंटीमीटर होता है ना, तो लगभग अप्रॉक्स जो है कितने चार प्रश्न मिले हैं ना, शायद आई थिंक चार, चार प्रश्न ऐसे मिले जिसमें कि क्लियर जो है ये गलतियाँ दिखाई दिया कि जो है ये प्रश्न रिमूव है, सॉरी गलत है, और इस पे जो आप लोगों को ऑब्जेक्शन करने मैंने वीडियो में बताया वो कौन कौन है। उसके बाद दो प्रश्न पे और डाउट है, तो दो प्रश्न में डाउट है, आप लोग कमेंट करके बताइएगा जो मैंने वीडियो में कहा कि आपके हिसाब से क्या होगा। बाकी सभी प्रश्न सही है और इसके जो आप लोगों को नंबर मिलने वाले हैं, ठीक है, ये जो चार प्रश्न रॉन्ग लिए गए हैं तो ये नंबर जो आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही।